ममता कालिया जी का उपन्यास सपनों की होम डेलिवरी हमें आज के माहोल में जीने वाली एक इंडिपेंडेंट महिला रुची शर्मा के जीवन से रूब्रू कराती हुई आगे बढ़ती है रुची अपने पती प्रभाकर से तंग आकर उससे तलाक ले लिती है और उसकी जिंदगी में कई सालों की खामोशी के बाद एक पुरुष सानिथ्य आता है और वो है सरवेश नारंग जो की एक इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट था और चानता था कि रुची उसके साथ लिविन रिलेशन्शिप में रहे शादी के बंदन में फसना वो नहीं चाता था और रुची इलिविन रिलेशन्शिप के खत्रों से वाकिफ थी वो जानती थी कि चाहे उसका पहला विवा एक पराजय रहा हो लेकिन वो विवा के अलावा किसी और तरीके से सर्वेश के साथ बंदना नहीं चाहती थी वो सोच समझ कर काफी वक्त देकर उसके और सर्वेश के रिष्टे को एक नया नाम देना चाहती थी वो सोच समझ कर काफी वक्त देकर उसके और सर्वेश के रिष्टे को एक नया नाम देना चाहती थी तो इसलिए हमने पिछले एपिसोड में देखा वो कहती है कि हम मिलते रहेंगे और इस प्रकार मिलते रहने के बाद हम आपस में एक दूसरे को ज़्यादा जान सकेंगे और हुआ यूं की काम से फारिक होकर वीकेंड में सर्वेश और रुची मिले दोनों और इंतजार था जिसकी बेचैनी सिर्फ कैफे कॉफी डे में बैटने से दूर नहीं होती खुद बखुद उनकी कार ओशिवारा के विक्टोरिया चैंबर्स की तरफ मुड़ गई और इस प्रकार दोनों मिलकर एक हो गए और इस प्रकार दोनों एक हो गए और देर रात जब वे अपने स्वपन लोग से जागे दोनों को लगा जैसे बहुत दिनों बाद वे आजाद हुए हैं सरवेश ने रुची से कहा ऐसा लग रहा है जैसे मेरी बरसों की धकान आज उतरी है पता नहीं तुम्हें कैसे लगा मुझे अच्छा और हलका लग रहा है रुची हम एक दूसरे के पंदरा अगस्ट बनेंगे तुम मेरी 26 जन्वरी मैं तुम्हारा पंदरा अगस्ट हम ऐसा रिष्टा बनाएंगे जिसमें खूप खुलापन हो अब देखिए दोनों एक हो जाते हैं एक नया अंदास दिना चाती है वो कहते हैं कि दोनों आपस के पंदरा अगस्ट बनेंगे पंदरा अगस्ट मतलब हमारा इंडिपेंडेंट्स डे है तो शादी के बंदन में बनना जहां सर्वमान्य है कि उससे हमारी स्वतंदरता कम हो जाती है इसके ठीक विपरीत सर्वेश नारंग और रुची दोनों के पंदरा अगस्ट बनने की बात करते हैं और तुम मेरी 26 जनवरी बनो मतलब रिपब्लिक दे तो रिपब्लिक दे में होता यह है कि इंडिपेंडेंस के बाद थोड़ा नियम वगरा लागू होकर और रिपब्लिक दे आ जाता है तो इस प्रकार 15 अगस्ट और रिपब्लिक दे यह दोनों आपस में अपने बंधन को यह नाम देते हैं और जिंदगी का यह नया अध्याय बिना शोर शराबे शुरू हुआ सबको इमेल कर नया पता भेज दिया गया और अपना ओशिवरा वाला मकान रुची ने ताला लगा कर बंध कर दिया उसका कुल सामान वही रहने दिया सर्वेश के यहां सब कुछ था ही रुची और सर्वेश के इस नय संबंध पर न तो किसी ने फूल बरसाए ना कांटे उन्होंने दो मित्रों की उपस्तिती में नौटरी से अपनी विवा की रजिस्टरी करवाई और हल्दी राम के रसगुलों से सब का मुँ मिठा कर दिया अब देखे यह आकर सर्वेश के फ्लैट में रहने लेगी रुची दोनों ने अपना मैरिज रजिस्टर करवाया और इस प्रकार यह दोनों एक नया जीवन शुरू करते हैं अब देखे रुची सर्वेश के साथ रजिस्टर विवा करती है उसके फ्लैट में रहना आरम करती है लेकिन उसने अपने जीवन का वो सच कि वो एक बेटे की मा है उसने वो अभी तक नहीं बताया और दूसरी तरफ सर्वेश बीच बीच में अपने बेटे अम्ष के खोने की बात कहता रहता है और रुची अपने बेटे की बात शेर नहीं कर पाती क्योंकि उसने वो सच बताया ही नहीं रुची की समस्या यह थी कि वो गगन संबंदी अपनी चिंताएं पती से बांट नहीं सकती थी उसने उसे यह बताया ही नहीं था कि उसके कोई बच्चा भी है अब वह पश्ताती अगर उसने यह तत्य उजागर किया होता तो अब वह सुझाव दे सकती थी कि वे लोग गगन को साथ रखें वहालग बात है कि गगन यह प्रस्ताव मानता या नहीं अब वो पश्ता रही थी कि अगर मैंने पहले सरवेश को कह दिया होता कि मेरा भी एक बेटा है और अब चुंकी सरवेश के खुद के बेटे की मौत हो गई है तो वो चाहे यह सजेशन रख सकती थी कि क्यों न हम मेरे बेटे गगन को हमारे साथ रखें लेकिन उसने अपनी बात कही ही नहीं और रुची के मित्र मंडली को रुची की इस सवभाग्य पर काफी जलन होता वो कहते कितना लिबरल शोहर पाया है तुमने तुमें जीने की काम करने की पूरी आजादी देता है वो क्या था इनके बड़ी उम्रक के इस संबंद में रुची और सर्वेश ने एक नूतन प्रणाली का प्रणय निर्मित किया था अपने कारी जगत की विस्ताओं का दोनों खैयाल रखते थे दोनों के अलग-अलग बैंक खाते थे और कोई किसी के आयवयय में हस्तशेप न करता था सबसे बड़ी आजादी इस बात की थी कि रुची जब अपने घर जाकर रहना काम करना चाहे उसे पूरी छूट थी अगर सर्वेश को फुरसत होती तो वह भी कभी-कभी ओशिवारा पहुँच जाता अब ये देखकर रुची के मित्र कहते उसकी मित्र मंडली कहते कि कैसे लिबरल शोहर पाया है और रुची बड़े गर्व से कहती इसलिए तो मैं उससे कहती हूँ तुम मेरे 15 अगस्ट हो तो रुची क्या कहती जवाब में इसलिए तो मैं उससे कहती हूँ तुम तो मेरे पंदरा अगस्थ हो और वह तुमें क्या कहता है मित्र पूछते हैं तो वह कहती है वह मुझे अपने 26 जनवरी कहता है तो इस प्रकार इन दोनों का एक नया दामपत्य जीवन शुरू होता है यहां स्त्री पुरिश संबंदों के बारे में ममता कालियाजी यूँ जिक्र करती है हर जीवन साती की इच्छा रहती कि वह पत्नी के संपून जीवन को संचालित करें सुबह उसके जागने से लेकर रात उसके सोने तक बहुँ उसका नक्षा तयार रखता कि पत्नी को क्या करना है कुछ जीवन साती तो ऐसे थे कि पत्नी को बातरूम या टॉयलेट में भी अगर देर लगती तो नर्वस हो जाते पत्नी के बाहर निकलते ही पूछते अंदर बैठी क्या कर रही थी पत्नी के कहने पर कि वो टॉयलेट में अखबार पड़ रही थी या क्रॉसवर्ड कर रही थी जीवन साती ने बुरा माना और कहा ये सब काम बाहर आकर भी किये जा सकते हैं कुछ पतियों को इस पर एत्रास था कि उनकी पत्नी फोन पर लंबी बातें करती हैं तो कुछ को इस पर कि वो फेस्बुक पर धेरों दोस्त बनाती है अब देखिए इस कारण स्वतंत्र चेता लड़किया शादी से बचने लगी थी ये ममता कालिया जी पुरुष मानसिक्ता पर प्रकाश डालती है कि पुरुष अक्सर चाहता है कि वो अपनी पत्नी के उपर उसकी सभी क्रिया कलापों पर एक कंट्रोल रखे और यहां उससे भिन एक पत्नी सर्वेश और रुची जो एक दूसरे की विस्तताओं को मान्यता देते थे और अपना लग-लग बैंक अकाउंट मेंटेन करते थे और यहां तक की काम की विस्तता में रुची को इस बात का अधिकार था स्वतंत्रता दे रखी थी कि वो चाहे तो अपने फ्लैक में जाकर अपना वर्क कर सकती थी अब देखिए इस बीच प्रभाकर का क्या हाल होता है प्रभाकर शर्मा आपको याद होगा रुची का एक्स हस्बेंड वो क्या था वो उसका स्वास्त्य काफी गिरने लगा था वो एक जमाने में वो सोचता था कि एक दिन रुची लुटी पिटी वापस घर आ जाएगी और उसके पैरों पर गिर कर अपनी भूल चूक की माफी मांगेगी प्रभाकर यही सोचता था रुची के जाने के बाद लेकिन हुआ उसका ठीक उल्टा वो जैसे हमने पहले एक एक एपिसोड में देखा कि प्रभाकर उसकी नियत ठीक नहीं थी स्त्रियों के प्रती उसका जो अतितिक रुचाव था वो अपने मित्रों से यूं कहता है वाकसर अपने दोस्तों के बीच शेखी बगारता हुआ कहता है I am surplus for my wife मतलब कि पुरुष अगर वो मानता था कि अगर पुरुष के पास अतिरिक्त पौरुष है तो वो पत्नी से इतर रिष्टे बनाएगा ही यह उसका philosophy था वो खुद मानता था कि उसमें अतिरिक्त पौरुष है और इसलिए वो पत्नी से इतर रिष्टे बनाता था लेकिन हुआ यह कि रुची के चले जाने के बाद उसने यह सोचा था कि रुची रोपीट कर वापस आईगी नाक रगडेगी और इसके साथ रहने लगेगी लेकिन हुआ इसके ठीक विपरीत वो हैरान होकर देखता है कि उसकी आशू बहाने वाली बीवी रुची छोटे परदे की मशूर तारिका बन गई है अकबार और पत्र पत्रिकाएं उसकी गुन गाने लगे हैं तो उसे काफी अफसोस होता है और अच्रच भी होता है हफ्ते में दो बार वो किसी न किसी चैनल पर एपरन पहने करचुल घुमाते नजर आती तो प्रभाकर क्या करता बड़े ध्यान से देखता कि पत्नी के चहरे पर अपने पूर्ण जीवन की कोई चाया या चवी नजर आए वो ढूंडता कि कही न कहीं कोई न कोई दुख उसके चहरे पर नजर आ रहा होगा लेकिन हर बार उसे निराशा हाथ लगती और उसके दोस्त उसे चुडाने के लिए कहते सुना है रुची शर्मा एक शो में आने की फीस एक लाख लेती है अब इसको काफी जलन होता कहां उसकी पत्नी रोने धोने वाली थी उसकी बात मान कर घर में रहने वाली थी अब कहां वो बड़ी स्टार बन गई है एक एक शो के लिए एक एक लाख वसूल कर रही है तो वो गगन पर दबाव बढ़ाता उसके बेटे पर कहता तु अपनी मा को फोन कर पैसे मांग मैंने तिरी देखबाल का ठेका लिया है क्या अपनी आधी कमाई भेजे वह तबी तुझे रखूंगा नहीं तो निकाल बाहर करूंगा बेबाप का हो जायेगा तु अब देखो वो कैसा आदमी है गगन पर प्रशराइस करता है और कहता है मैंने तुझे देखने का कोई ठेका नहीं लिए रखा है अपनी मा से कहे आधी कमाई वो यहाँ भेजे अब यह गगन जो था पापास बॉय तो था लेकिन लड़कपन में वो पिता के कहे अनसार मा को फोन करता था लेकिन थोड़ा बड़ा होने पर उसे काम इस काम में शर्म आने लगी वो क्या था? वो कि 19 साल का हो गया था बीकॉम फस्ट यह कर रहा था और अपने personal appearance में काफी लापरवा था बड़े-बड़े बाल कर रखे थे shaving नहीं की थी और एक दिन प्रभाकर ने उससे जब कहा तेरा university जाना तो मेरे जी का जंजाल है रोज तुझे बस के लिए 100 का note चाहिए अपनी मा को फोन करके तो motorcycle मांग एक बाद जब ऐसे कहा प्रभाकर ने तो गगन को काफी गुस्सा आया उसने कहा आपको शरम नहीं आई आपको शरम आनी चाहिए मेरी मा से आपने कौन सा रिष्टा रखा है जो आपके लड़के को वोई motorbike दिलाएं प्रभाकर एक पल को हत बुद्धी हो गया उसे इतना गुस्सा आया उसने कहा मेरा लड़का उसका भी लड़का है यह बात क्या बार बार याद दिलानी पड़ेगी तब गगन ने उसी उगरता से कहा मा आपसे लड़ जखड़ कर घर छोड़ गई उनसे पैसा मांगना तो थूख कर चाटने जैसा है अब देखे लड़का थोड़ा बड़ा हुआ तो उसको थोड़ी अकल आई उसने कहा कि मा जब लड़ जखड़ कर गई है तो उनसे फिर पैसा मांगना थूख कर चाटने जैसा है और प्रभाकर काफी कुरुध हुआ और उसने सोफे से उठकर गगन को जोर से धक्का दिया और कहा बड़ाया मा का हिमायती भाग जा उसी के पास देखता हूं कितने दिन रखती है तुझे अब देखें इस फ्रकार गगन को वो धक्का देता है और गगन एक टीनेजर था वो भी गुस्से में आ जाता है अपना बैग लेता है और निकल पड़ता है अपनी माँ से मिलने वो ये नहीं जानता था कि उसकी माँ उसे पहचान पाएगी भी की नहीं क्योंकि करीब 10 साल हो गए है उसे माँ को देखें हालनकि उसने अपनी माँ को टीवी में कई बार देखा है और वो जानता था कि उसकी माँ उशिवरा में रहती है लेकिन कौन सा फ्लैक नंबर है व मां उसे पहचान ही न पाए और शेविंग कटिंग वगरा करने के बाद काफी हैंसम दिखता है और पहुंचता है अपने मां के फ्लाइट में और वहां रुची कहती है कि क्या काम है मतलब उसे लगा कि यह कोई पैसें के लिए आया होगा कोई नया नौटंकी लेकर तो वो कह इसे ही ममा पुकारता है ममा वो पुकारता है संभोधन करता है तो रुची के मन में वो ममता जाग जाती है उसे उसकी बचपन की आखें बाल मुख सब याद आता है और वो रो पड़ती है और गगन की आखें भी बरसने लगती है और वो कहता है कि पापा ने मुझे घर से निकाल दिया, तो इस प्रकार दोनों मा बेटे एक हो जाते हैं, बेटे के उपर बीती वो जब रुची सुनती है, तो उसे लगता है कि जैसे प्रभाकर ने उसके साथ किया, वही ठीक उसने उसके बेटे के साथ भी किया, और अंत में फैसला यह होता है कि वो गगन को अपने अपने फ्लैट में रहने की अनिवती देती है, उसके कपड़े, ड्रैस, उसके जो भी भूक्स हैं, सब खरी का देती है और उसे अपने फ्लैट में आश्रे देती है, अब देखिए इस फ्लैट में सर्वेश का भी आना-जाना यता समय होता रहता है, और रुची ने अपन नया relationship शुरू किया है, क्यूंकि उसे लगता है लड़का अपना पिता खो कर आया है, अब ये सुनकर कहीं उसे न लगे कि उसने माता को भी खो दिया, अब रुची इन दो जूट के बीच कैसे जीवन आगे बढ़ाती है, कैसे वो ये manage करती है relationship, एक तो अपने बेटे को अपने फ्लैक में रहने देती है, उपर से सरवेश के साथ उसके संबद के बारे में कुछ नहीं बोलती, दूसरी तरफ वो सरवेश के साथ जीती है और ये के मल्यालम वर्षिन के ओर, सप्नोंकी होम डेलिवरी अन्ना ये उरु नोवल, अधने ट्वर्स दे एंड एत्ता रावंबरते एकिन पल पुधिय पुधिय टोर्न आण अड़ुकन दू, सरवेश नारंगुं, रुची शर्मायुं, उन्नीक्यां तीरिमानी किन्नू, अग्चुली, कढ़ने एपिसूडलों नमले कंड़दु, रुची शर्मा परयाने नमलक्की नीम मीट्टियां, पल प्रावशों मीट्येंब, नमडए यी बेंधततन नुरु, नमडए फ्रेंड्शिप, अध हैंगे ने ग्रोच चेहिनू, अधा निसेचिन नमकादन नु अवरो उन्निक्की गेएं, अवरो तीरमाने विड़कुन्दू, अवरी नीम उरिमिच्च जीविक्यूम एन्न वल्लदु, अवरो डई यी वर्यू रिलेशन्शिप्ने, अवरो रिजिस्ट्र विवाहाणा चेहिदधु, एनन्नाट्ट रुची सर्वेशन वीटलेक्क श अवरो डमस्टिक हेल्प ओंड़, वरो विड़कार येंगे लगच्च चैहिए न्नन, अवरो उरिमिच्च जीविक्यान, अधले इंगिना परैन दुदू, जिंदिगी का यह नया अथ्याये, बिना शोर शराबे शिरू हुआ, सबको ईमेल पर नया पता भेश दिया गया अपना ओशिवारा वाला मकान रुची ने ताला लगाकर बंद कर दिया, अगना फ्रेंट से ने लला, फ्रेंट सरकल ने लला, इमेल आई कारिंगल अरीचु, रुची ओ सर्वेश के इस नव संबंध पर न तो किसी ने फूल बरसाए, न कांटे, उन्होंने दो मित्रों की उपस्तिती में, नोट्री से अपनी विवाह की रिजिस्ट्री करवाई, और हल्दी राम के रस्कुल्लों से सबकामू मीठा कर दिया, विल्ली चडंगोंन्नू अल्ला एरुन्दू, अवरड़े इउर रुलेशन्शिप ने विल्ली कोला हणंगोंन्नू विल्ल्या, मिनिम अवरड़े अट्ट्यावशे फ्रेंट्स सर्कल्लों विल्लेवे आरेच्च्चु, इल्ला आवरकों स्वीट्सू उड़त्तु, अथ्रेंदने, अवरड़े आवरु विवाहांगने यंगर रिजिस्ट्राई, इदिल्ली मम्ता कालिया, उर्यु फेमिनिस्ट आंगल, उर् स्त्रीपूरिष बेंदत्तिनोले, अवरी परेनदु, इवर्यु इवर्यर रिलेशेश्ची पेंगने येरिनन, बडी उम्रके इस समस्दार संबंधिमे, रुच्चियो सर्वेश्ने, एक नूतन प्रनाली का प्रनय निर्मित कीया था, इदि बडी उम्रका समस्दार संबं प्रेटी इददु, इङगने यान, अपने कारिये जगत की व्यस्तताउं का दोनों ख्याल रख्ते, रंडु वेर्युम् अवर्यर जॉब, इद्रमात्रम बिसी आननने रंडु वर्यको वर्या, अवर्यर ओक्कुपेशन लिए, अदोंड अवरी रंडु वेर्यु अदले कईड कर ला है रहनु, फिर दोनों के अलग बैंक खाते थे, और कोई किसी के आय व्याय में हस्तशेप ना करता, रंडु वेर्यको सेपरेट बैंक अकाउंट, रंडु वेर्यों अवर्यर चलब, अंगनारुम कईड कर ला, सबसे बड़ी आसादी इस बात की थी, कि रुच रुची के तंड़ फ्लाटिल पोई वर्क के यानों एंदंगल आवश्यों के उन्टंगिल, आवड़ स्टेज है यानों लावगाशं सर्वेश कुड तिरन, अगर सर्वेश को फुर्सत होती, तो वह भी कभी-कभी ओशिवारा पहुँच जाता, पर सर्वेश न समय गिट आणेंगिल, सर्वेशुम ओशिवारा, नच्या ओशिवारान वर्यमें रुचीड फ्लाटिल, आवड़ पोई आयलूं स्टेज हैं, अप इदु कंड़ट रुची की मित्र मंडलीको उसकी किस्मत पर रश्क होता, रुचीड फ्रेंस वरैं, कितना लिबरल शोहर पाया है तुमें जीने की, काम करने की, पूरी आजादी देता है, अत्र लिबरलायट्रोल उरु हस्बेंड आणु निनकर रुची किट्धी रिखिनाद, निन्द निन्द लाइफ, निन्द रीधील, जीविक्यानु आसो दिक्यानुम, जोली चैयानुम, अक्क्का, फ्रीडन तैर इंगेने उरु इदु वक्केन दद, नच्चा separate bank accounts, अवर-अवर जोलील, अवर-अवर मु़गी इरिखिया, आरु परस्परम् इंटफ्यर, चेया दिरिखिया, अपर रुचीधिने नेन्दा मरोडि परैनद, इसीलिय तो मैं उस्से केहती हुँ, तुम्तो मेरे 10 इस सेंटेंस ओल्मोस्टी नोवल ने सूत्र वाक्य माय टाण राइटर उद्धेशी किन अधु तुम मेरे 15 अगस्ट हो उरी स्त्री परहय आण तंड भरताव पुरिशन तनिक वोरी 15 अगस्ट इंड फीलिंग आणु नचा तनिकी पूर्णमाय तुम इंडिपेंडेंस से त 26 जैन्वेरी आणु रिपब्लिक दे अप्प इंडिपेंडेंस से किट्टी के अधन उरु कॉंस्ट्टिशनल फ्रेमवर्क के आखी के अल्पम जीवतत्तिल चिट्टे के वरिमबढ़ आणु नमल अधने उरु रिपब्लिक इन परहय नदु अप्प जान अध्देहत्त संपून जीवन को संचालित करें सुबा उसके जागने सेलेकर रात उसके सोने तक वह उसका नक्षा तयार रखता कि पत्नी को क्या करना है इदो विल्ली विल्ली विस्त्री समुह नेरेडिन वुरु प्रोबलत ले काणु रैटर विलिचम वीशन अदु अवरी परहय नदु मिख्य पुरिशम मारकुम भारिमार इंद चेहिन्नू एंद क्याननोले इंटर्फिय चियान वलरे संदोश ओल्ला कारियमान वलरे अनि कुछ जीवन साती थो ऐसे थे कि पत्नी को बात्रूम या टोयलेट में भी अगर देर लगती तो नर्वस हो जाती। वलरे रिगम फ्रेंड्स ओंडु वाइफिने। अल्लेंकी फोन एडित्ता पिने निर्तति लंग फोन लोरूत्रूड समसाय चूँ रिगयान। अपा इदु वरूत्रड परस्नल कारियत ले प्रतीच स्त्रीगल्ड परस्नल स्पेस ले पुरिशम मारे वलरे अडिगम कई अड़ता रोंड। अब दिया निबड़ सूजी पिकिन अदु लड़किया हक्की बक्की रह जाती। यह तीसरी किस्म की दास्ता थाई और चोथी किस्म की जकडबंधी जहां आपकी हर गतिविधी के पैरों में डोरी बंधी हो। स्वतंत्र चेताल अड़किया है शाधी से बच्चने लगी थी। अब रैटर परहिनदु स्वतंत्र चेताल अड़किया है इंडिपेनेंस तंड फ्रीडम वेलकुड़क्त ने वेलकुड़कुदक्कन पिन्कुट्टियल। अधु कारण तनेस्त विवाहमें वेंड़ एन स्वतंत्र चेताल अड़किया है शाधी से बच्चने लगी थी। अबड़ नडखकन अदु प्रभाकर्शर्मा रुचीड एक्स हस्पेंड अयाल नमकर्याम वलरे दीगम स्थ्रीलम बडनुम् वैंगिर वोर्यो विर्त्तीयर सोभाव वोल्लो वर्यो मनिशिनायदुनुम् अयाल नेन्न पुर्दी मुट्टियान उर्य जोलिकारी वीर्ट जोलिकारी वरे कैरी पिडिकीगें। अयाड सोभाव, मध्यबानों, वडक्क वरईम, एल्ल्याम अयाड सोभावं गारन, अमिध मध्यबानं पिनन, गगने वशलाकन अदिल अयाड पंग, इदल्ल्लां गारन वान रूची अयले विट्टु मारियदु अपव, अयाड उर्य आचिचूड अंगे न एरनमचायल, अयाड सोर्तकलोड परेमायरिनु, वह मानता था कि अगर पुरुष के पास अतिरिक्त पवरुष है, तो वह पत्नी से इतर रिष्थे बनायगा ही, वह अक्सर दोस्तोंके बीच, शेखी बखार्ता, अयाम सर्प् अधो उन्डान पोल्वायरि, अयाड भारी विट्टेट्ट्टु वेरस्त्रीगल्ड पोरगे पोवनदु, विकोज, अयाम सर्प्लस एनके आवशत्ती कोड़ुदेल उर्जे उन्डु, अपप एनके अधिस्ट्रीब्यूटे यान, वेरस्त्रीगल्ड अड़तेकी नाम वरी पुरिशन एरनु, प्रभाकर शर्मा, अपप इप्पायाड अवस्ते नंवर्चा एड़ शारी रीग, अवस्ता वळरे मोशम आईकोंड रीगे यारन, एड़ एकोणमिक स्टेब्लिटी नष्टपट्टों रीगे यारन, करना एड़ इमध्यमेरूं सभावांगारन वीटल पल बिल्लिगल अक्क पेंडिंग आयरन, आधनी उबरी एट्टों गुड़ ला एको बुथिमुट अंद आयरन, इसे भी जादा तकलीफ उसे तब हुई, जब उसने पाया कि उसकी आसू बहाने वाली बीवी रुची, उसके देख्ते देख्ते चोटे परदे की जुन गाने लगे, इल्ला पेपर एवड तोर नोके आलूं, रुचीड फोटों, रुचीए प्रशमसी चोड़ला पाड़ंगलों आटिकल्स वके आन। अवड पास्ट जीविदां, नच्चे एन्नोड अप्पोल्ल जीविदत्तेंडे, एन्दंगिलोरी दुख्खम, अवड मोहत्त प्रदिफलीकी नुण्डोंन प्रभाकर वलरे सूचीच नोकु, पक्षे इल्ला, रुची वलरे स्मार्टूं, वलरे हैप्याटान स्क्रीन अधु कानपड़नादू, अधु कानबं प्रभाकर नुन्नोड अरिशम मेरिऊ, और अयाड अरिशम कूटामेंडी याड़ फ्रेंच सु परहिं, उसकी मंडली के दोस्तियह कहकर उसका खून अलग जिलाते, सुना है रुची शर्मा एक शो में आने की फीस एक लाख लेती है, अधु कानपड़नादू, अधु कानपड़नादू, तु अपनी मां को फोन कर पैसे मांग, मैंने तेरी देखपाल का ठेका लिया है क्या, अपनी आधी कमाई भेजे वह, तबी तुझे रखूंगा, नहीं तो निकाल बाहर करूंगा, बे बाप का हो जाएगा तु, अपनी या, अपनी या, अपनी उरी लक्षोवक्क मेड़िकिनन नरहींब, याल, मगन्न मोलोट देशे पड़ू, अमेवड परा, पगदी निनक्क हैच्चि दरे, अल्ले, निन्ने नोकड़ोंद न न्यान कोंट्राट्ट उन्नों, एड़त तेल्ल्या, लड़क्पन में अपनी तो गगन पिटा के कहे अनसार मांको फोन करता था, लेकिन थोड़ा और बड़ा होने पर उसे इस काम में शरम माने लगी, पकोच्च चूटी आरन पंगगन अंगन चेहीं मैरना, चाहोन चेहां मरहें में उड़ला कड़ातरों का परन्य, अम्मेड़ैन पैसा उच् गगन 19 साल का हो गया था, बड़ी मुश्किल से वा बीकॉम के पहले वर्ष में पहुँचा था, देखने में वा खूपसूरत और लंबे कतका था, लेकिन अपने रख रखाओ के प्रती लापर वा, पक्गन पत्तमबद वैस आई, फस्टीयर बीकॉम, पक्षे काणा नल्ल कर परें, तेरा उनिवसिटी जाना तो मेरे जी का जन्जाल है, रोज तुझे बस के लिए सो का नोट चाहिए, अपनी मा को फोन करके ये तो मोटर साइकल मांग, वो निन्ने उनिवसिटी विड़नाद इनकी पमिल्यत तालवेद ने आई, मारे रिकिया आना, याम्मेड प अपई जान एंद पेरिपर जान, अम्मेड इनकाश मेडिकिनाद। प्रभाकर एक पल को हत बुद्धी हो गया, उसने कहा, मेरा लड़का उसका भी लड़का है, यह बात क्या बार-बार याद दिलानी पड़ेगी, एंड मगनान नियेंगिल, अध अवडेंगोड मगनान, अधा जान अवड़े एलला प्राशों औरमिपी चोंट रीकेनों, नच्या मागन उल्ला चलवगल अवड़ा आईचने पच्चु, अधा आना दिनके द्वनी, गगनने उतनी ही उगरता से कहा, माँ आपसे लड़ जगड कर छोड़ गई, उनसे पैसा मांगना तो थूख क चाटने जैसा है, अपां गगन अंग देशे मरें, गगन बरें आम्मा आचन अड़तन पैसा जोई किन अधा तुप्पी अधा अधा नकन दो बोलान, प्रभाकर सोफे से उठा और उसने गगन को जोर का धक्का दिया, बड़ा आया मा का हिमायती, भाग जा उसी के पास, द अमको नोकावलेवल एत्प्रा नाल निन्ने वक्कु वन्न, गगन ने कुच्छन पिताको घूरा, फिर्वा अपने बैकपैक में कपडेट हुसने लगा, एक और बैग में उसने अपनी किताबें डाली, अपा यी मगन वलन्नू, मगन अरिवुम बोधवक्क वन्नू, अप अच्चन इंगिन तल्ली, एरंगी पोवाम परण्यपा, मगन अद फीले एदु, गगन वेड़ी बैकपैक लिए तंडबुक्सुम, अत्याशन तोनी यल्ले यल्ले तंग वीतिन एरंगम, चल्तेवे उसकी इतनी इच्छाबी नेई हुई कि पितासे विदाले, एरंगन सम अच्चन आरें स्नैइके नुक्कूल, अम्में स्नैइच्टि इल्ला, अच्चन एननें स्नैइच्टि इल्ला, अदु मनसी पर्ण्यट्ट्ट, अच्चन ओड़ु पोवनूनु परयाद अन्ने, अवननंग एरंगू, अप्पा, गगन इविड़िन अम्मे थेड़ी अम्मा ओशिवरेल्ला, अधान स्नैइच्टि इल्ला, अधान स्नैइच्टि इल्ला, अधानities पकूल, अवन्मे स्नैइच्टि इल्ला, अम्मे महीड़ु पर्ण्येच्ट्ट पिन्तर्मे इवहन विळिक्के रोलु। एनननालीं, ओटो पिडिच्छु, पोवुन्न वळिक्के, वेरी बाबा शॉपले के यहरी, यहळु मुडी हेर्ड़ खट्टक चेहिं करणां, अल्ल्ले इक खोलती पोया, अम्मा, उट्टुम सम्मधिके तिल्यायों। अल्ले इकोलती पोया अम्मा उट्ट्टू असेप्ट्टी इला अवन आरिया अपपा अवन शेवू हेर कट्टों कचेएदु नल्ले हैंसम आयट्टू शेवी यांगेरे तिरिच्ची वन्न अपड़ ओटो कार नंग कडनंगलें यहाड़ बैगु वायट्टू अज़ा तरिनन बुक्स्तू मत्या अविशन तूनिगलू अंगना पिन्नीड एंगनेंगलू वेरूरू ओटो पिडिच्ची इफ्लैटलेत्टनू रुच्ची आधियम वलरे फोर्मलायट्टै अरुन्न यहाड़ बैगनेंगलू पक्ष्य मगने कंड़ मगन्मा यहाड़ फिलिचे पोल्टै विलिचे पतने रुच्ची केंगलू उरु मादरत्त सहजमाय विगारम वरिगें रुच्ची पुट्टी करें अवडवे चीवरी परस्परम शेरे, प्रभाकर मगने एरक्कि विट्टन्दू, अपर रुची कदल्ला मन्सलागा, अपर रुची कदल्ला म्रिलेट्रियां पच्चिन्दों डेलू, करनाम तन्नोड पेरिमारीय पोले तन्न, अदू रिपीट्ट्चेएदु तन्न, गगन पत्तमींटरोल अपोइंट्मेंट्मेंट्टान अम्मा तन्न, अदू वऴरे फॉर्मला एट्ट्टू, अपर गगन पोवान उर्यंगमब, रुची वरैमीनी पोण्डा इवड़े स्टेज अधामादी, अपर वळरे नाडगियमायट्टि, फ्लैट्टिल, सर्व उल्जन यह थी कि वह गगन को कैसे बताये कि उसे दूसरी शादी किये काफी वक्त हो गया है, यह बताने पर कहीं वह दुबारा बे घर, बे आसरा ना हो जाये गगन रड़त्त, गगनी पाच्च नस्टपट्ट इवड़ वन्निरिक यानु, इवड़ वरिम्प जान दुवा परैया आन, या वेर विवाहं गल्चु, अप्पा अधु एककोंबा कुट्टिक्की पिन्ने अम्मेंगुण नस्टपटन वरी फीलिंग उन्डावमेलो, अंगने उद्यू, अन्फूशन, रुचिड मनसे उड़ाई, अंगने मागन, अपा मागन इवड़ आंग सेटिल आई, पिन्ने मागन चोई कि आन, इतना छोटा घर क्यों लिया मा, मैंने तो सोचा था, आप बहुत आलिशान मकान में रहती होंगी, यां गरी दियता, अम् सोने नहाने आती हुँ, यान उट्चेकल्ले उड़ू, अप्पे एनिकी यूरी चर्रिय फ्लाइट वोल्यू, एनने मैं वैंगर, अयट्ट, वेश्मिपिक्यू, एगान दा, अंगने, गगन वेर उड़ू, साजेशन उड़ वक्कुम, एन्दचे, एन्दान वच्च, देखो, मेरी जो हैसियत है, उसमें मैं तुमारे लिए काम नहीं मांग सकती, तुम 19 साल के हो गये हो, पहले ही तुमारी पढ़ाई पिछड गई है, पहले बीकॉम पुरा करो, फिर कोई विशेश काबिलियत वाला कोर्स करो, तब नौकरी की सोचो, अब रुची उट्टु अगले तीन दिनों में रुची ने गगन को सब कुछ दिला दिया, कपड़े, किताबे, तौलिये और नई चादरे, शाम को उसे घर की चाबी देकर समझाया, जब कोले जाओ, घर अच्छी तरसे बंग करके जाना, मैं तीन चार दिनों में आती हूं, अब आ दोसम रुची सर्वेशिंटर फ्लैटले की पोई इल्ला, पक्षे पिन्नीड़ गगनने यल्ला इविड़ सेट्चिल आखियानी शेषम, रुची, कार्यंगलक्क परणि मन्सल आखियेट्टु, गगनन्न वेंट सानंगललला मेड़ चूड़ुथत्टु, परैं, इविड इन्न कोलजी फ्लैटननलोवल पूटे येट्ट पोणं, या मुनननालोवसं, कानति इल्ला, अधुगले ये वर्यावुथ, अपन नमक्क नोका इविए, बेंधम, एंगने इदु मुन्नूट्टु रुच्चिकी कुंडवां पट्चुम्, करन इविए फ्लैटले स्थिरं सत्यं परयादे, सर्वेश्च एन्ना वरु पुदियााळु, अवरर जीवधत्तेलों उन्डु, एन्नो मगनूडों उलेपिच्च्चि वक्कुगे, मर्च्च सर्वेश्च नोडुम् 3 मिल्य सत्यं, तनिक्योरी मगन उन्डु, आ मगन इप्पं, एंड़ फ्लैटले ताम सिक्किनू, एन्न वोलुम् मर्च्च वेच्च टेंगने रुची रिलेश्चिपिने मुन्नोटु पुण्डों, एन्न नमक्कु नोका, अप्पव इवरी परस्करम 15 ओगस्टुम् रिपब्लिक डेयके आणंगिलु, इसत्त्य आरीम्बं, एन्दारिक्योड जीवधत्ते सम्पोईकिनது, एन्न नमक्कु पिन्नीड अटित्त एपिसोडिल, काणा, अधु वरेक्यू, नन्नी, नमस्कार,